बच्चों, मैं मिस कनकलता झा आज फिर से कक्षा आठवीं, नौवीं और दसवीं के बच्चों के लिए kundaliya के कुछ और भाग और व्याख्या लेकर उपस्थित हुई हूँ। हमने पिछले वीडियो में kundaliya के पहले पद को पढ़ा और समझा, आज उसके बाद वाले पदों को पढ़ेंगे और समझेंगे। कमरी थोड़े दाम की बहुते आवे काम, खासा मलमल वाफ्ता उन पर राखे मान, उन पर राखे मान बंद जहां आरे आवे, बकुचा बांधे मोट रात को झारे बिछावे, कह Girdhar कविराय मिलत है थोड़े दमरी, सब दिन राखो साथ बड़ी मर्यादा कमरी। कवि कहते हैं कि साधारण सा कंबल, कमरी का अर्थ है कंबल, और उसकी उपयोगिता क्या है इसके बारे में इस पद में चर्चा की है। कविराय कहते हैं कि काली कमरी अत्यंत थोड़े मूल्य में प्राप्त हो जाती है। इस सस्ती कमरी के अनेक लाभ हैं। यह हमारे बहुत प्रकार से काम में आ सकती है। जैसे कि खासा, मलमल, वाफ्ता, ये सब बहुत महंगे कपड़े होते हैं। इन जैसे महंगे और कीमती कपड़ों को धूल और पानी से रक्षा करने में ये सस्ता कंबल बहुत काम आता है। कीमती कपड़ों को भी इस कंबल में लपेटकर हिफाजत से रखा जा सकता है। उन कपड़ों की गठरी बनाई जा सकती है। यही रात नहीं, सिर्फ अगर रात में अगर मान लीजिए कि आपको झाड़ कर बिछाकर कहीं सोना पड़े तो आप इस पर आराम से सो सकते हैं। ठंड लगे आपको रात में ओढ़ कर सोना है तो आप इसको ओढ़ कर भी सो सकते हैं। Girdhar कविराय कहते हैं कि इतनी उपयोगी कंबल बहुत कम दाम में उपलब्ध होती है, अतः ऐसे कंबल को सदा अपने साथ रखना चाहिए। हम मनुष्य ना, पहले भी मैंने आप लोग को बताया, आज फिर आप लोग को बताती हूँ, हम लोग सिर्फ बड़ी-बड़ी चीजों के पीछे भागते हैं, बड़ी-बड़ी चीजों की तलाश करते हैं, खोज करते हैं, लेकिन हमें तलाश करनी चाहिए ऐसी चीजों को जो हमें खुशी प्रदान करे, हमारी रक्षा करे। और खुशी बड़ी चीजों में कभी हासिल नहीं होती, खुशी हमेशा हमेशा ही छोटी-छोटी चीजों में हमें तलाशनी चाहिए। तीसरा दोहा पढ़ेंगे, इसका तीसरा पद पढ़ेंगे। गुण के गाहक सहस नर बिन गुण लहे न कोई, जैसे कागा कोकिला शब्द सुने सब कोई, शब्द सुने सब कोई कोकिला सबे सुहावन, दो को एक रंग काग सब भये अपावन। कह Girdhar कविराय सुनो हो ठाकुर मन के, बिन गुण लहे न कोई सहस नर गाहक गुण के। कवि कहते हैं कि इस संसार में हर एक व्यक्ति अपने गुण की वजह से जाना और पहचाना जाता है। अगर किसी में गुण ना हो तो हम उसके महत्व, हम उसका महत्व नहीं जान, देख पाते हैं, हम उसको जान नहीं पाते हैं, हम उसको समझ नहीं पाते। जो इम्पोर्टेंस हमें देना चाहिए या हम देते हैं गुण वाले व्यक्ति को, वो हम उसको नहीं दे पाते जिसमें कोई क्वालिटी नहीं होती, जिसमें कोई गुण नहीं होता। और ईश्वर ने सबके भीतर कोई ना कोई गुण अवश्य डाला है। ये मनुष्य के ऊपर निर्भर करता है कि वो अपने गुणों को कैसे निखारे और दूसरों के सामने कैसे प्रस्तुत करे।
कवि कहते हैं कि कौवा और कोयल दोनों काले रंग के होते हैं, लेकिन कोयल हम सबको बहुत अच्छी लगती है और हम कौवे को अपावन मान लेते हैं। सिर्फ़ श्राद्ध के कुछ दिनों में उन चंद पंद्रह दिनों के लिए हम उस कौवे को पूछते हैं। तो कवि का कहने का मतलब है उसकी आवाज़, जो कौवे की कर्कश आवाज़ है वो हमारे कानों को क्षति पहुंचाती है, कानों को तकलीफ़ देती है और कोयल की मधुर आवाज़ हमें अच्छी लगती है। तो हम उसके गुण की वजह से उसके महत्व को जानते हैं, जबकि लगभग दोनों देखने में एक जैसे ही होते हैं। इसीलिए कवि कहते हैं कि जब भी आपके पास आपको ये महसूस हो कि आपके अंदर कोई गुण है तो उसे निखारना चाहिए, उसे तराशना चाहिए, लोगों के सामने लाना चाहिए और उस गुण के बदौलत अपनी अहमियत को इस दुनिया में, समाज में बरकरार रखना चाहिए। धन्यवाद।